Hello and welcome everyone, मैं sachin vishwakarma स्वागत करता हूं आपका आपके अपने फेवरेट YouTube channel krishi shiksha पर। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए BSc agriculture 6 semester का जो पेपर हुआ है watershed manage watershed and wasteland management का, इसके पेपर की आंसर की लेकर आया हूं। तो आप लोग फटाफट से अपना आंसर मिला लीजिए और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको Agriculture से संबंधित वीडियोस प्रोवाइड कराई जाती हैं, Agriculture semester की तैयारी कराई जाती है और पेपर का सॉल्यूशन कराया जाता है। बाकी डिस्क्रिप्शन में Teligram चैनल के लिंक दी गई है, वहां से जाकर आप Teligram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। उस पर आपको pdf और सभी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो पेपर है ये इंस्टेंट सॉल्यूशन कराया हुआ पेपर है, तो इसमें एक आध क्वेश्चन गलत हो सकते हैं। बाकी मैंने पूरी कोशिश की है कि बिल्कुल एक्यूरेट आंसर बताया जाए, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा। पहला क्वेश्चन है कि international crops research institute for semi arid tropics is located at, यानी ये कहाँ स्थित है। ये इसे शॉर्ट में कहा जाता है ICRISAT, international crop research institute for semi arid tropic. ये स्थित है हैदराबाद, भारत में। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है चूने का प्रयोग, चूने का प्रयोग किसके सुधार में करते हैं? तो चूने का प्रयोग अम्लीय मृदाओं के सुधार में किया जाता है। फिर है सफ़ेद क्षारीय मृदाएं हैं, वाइट अल्कली सॉइल हैं, तो वाइट अल्कली सॉइल कहा जाता है सैलाइन, सैलाइन सॉइल को। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा बी, सैलाइन सॉइल यानी लवणीय मृदा। इसके बाद तीसरा नंबर क्वेश्चन हो गया। चौथा नंबर क्वेश्चन है कि which of the following is a type of land degradation, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा मृदा निम्नीकरण का प्रकार है। तो रासायनिक निम्नीकरण, भौतिक निम्नीकरण और जैविक निम्नीकरण, ये तीनों हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है जलमग्नता के कारण मृदा में परिवर्तन होते हैं। तो जलमग्न, जलमग्नता यानी वाटर लॉगिंग के कारण जो मृदा में परिवर्तन होते हैं वो मृदा ताप में कमी होती है, मृदा वायु में कमी होती है और भूमिकल जल, भूमिगत जल में वृद्धि होती है। तो ये सभी हो जाते हैं। ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय बंजर भूमि विकास बोर्ड की स्थापना किस वर्ष की गई? तो जो वाट-, national watershed development board है इसकी स्थापना 1985 में की गई थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है झूमिंग खेती का दूसरा नाम है। तो झूमिंग खेती का दूसरा नाम स्थानांतरण कृषि या फिर शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बंजर भूमि प्रबंधन का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? भूमि क्षरण में वृद्धि, अस्थिर भूमि उपयोग प्रथाओं को बढ़ावा देना या बंजर भूमि को पुनर्-, पुनर्स्थापित और पुनर्वासित करना या वनों की कटाई को प्रोत्साहित करना। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो सी हो जाएगा, बंजर भूमि को पुनर्स्थापित और पुनर्वासित करना।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बंजर भूमि निर्माण का कारण है? तो बंजर भूमि निर्माण का कारण जो होगा सतत भूमि ये नहीं होगा, और प्रभावी जल प्रबंधन ये भी नहीं होगा, जैव विविधता संरक्षण ये भी नहीं होगा। ऑप्शन बी इसका होगा वनों की कटाई। अगला क्वेश्चन है कि वन रोपण क्या है? वन रोपण क्या है? तो एफॉरेस्टेशन जो होता है वो होता है planting of tree on degraded land, यानी बंजर भूमि में पेड़ लगाना। जो वन रोपण है ये होता है बंजर भूमि में पेड़ लगाना। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बंजर भूमि प्रबंधन का लाभ नहीं है? तो इसमें से जो डिजर्टिफिकेशन होता है, मरुस्थलीकरण, ये जो है बंजर भूमि प्रबंधन का लाभ नहीं है। बाकी बंजर भूमि को प्रबंध करने से मिट्टी की उर्वरता में सुधार होता है, जैव विविधता में वृद्धि होती है और सस्टेनेबल लाइवलीहुड यानी कि सतत आजीविका चलती रहती है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी बंजर भूमि सुधार की एक विधि है? तो इसमें से बंजर भूमि सुधार की एक विधि कृषि वानिकी है, क्योंकि अत्यधिक चराई से तो होगा नहीं, वनों की कटाई से और अधिक सिंचाई से भी नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कृषि वानिकी। कृषि वानिकी जो है बंजर भूमि सुधार की एक विधि है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बंजर भूमि प्रबंधन में एक कदम नहीं है? यानी जो बंजर भूमि का प्रबंधन है, जो वेस्टलैंड का प्रबंधन है, मैनेजमेंट है, उसका कौन सा एक कदम नहीं है? तो इसका आंसर आंसर हो जाएगा तेरह नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन सी, वनों को वनों को बंजर भूमि में बदलना। क्योंकि जब वनों को बंजर भूमि में बदल देंगे तो उसमें नियंत्रण कहाँ होगा, वो तो बंजर भूमि ऑलरेडी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, मिनी watershed का आकार होता है, तो मिनी watershed का आकार होता है एक से सौ। अगला क्वेश्चन है, जल समेट प्रबंधन का सिद्धांत है। जल समेट प्रबंधन यानी watershed मैनेजमेंट का सिद्धांत है, तो ये हो जाएगा रिसोर्स यूटिलाइजेशन, कंजर्वेशन और जनरेशन तीनों होता है। तो ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा, ऑल ऑफ दीज. अगला क्वेश्चन है, कौन सा जल समेट का अवयव नहीं है, यानी कि कंपोनेंट नहीं है watershed का? तो कंटूर फार्मिंग जो है ये जल समेट का कंपोनेंट नहीं होता है, अवयव नहीं होता है। बाकी मृदा एवं जल संरक्षण, जल संग्रहण और फसल प्रबंधन ये तीनों होता है। इसके बाद है मृदा एवं मृदा एवं जल संरक्षण की अस्थायी संरचना कौन सी है? तो अस्थायी संरचना जो है ये हो जाएगा मेड़ यानी बंड्स, ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो मैंने जो आपको कुछ वीडियोस प्रोवाइड किए हैं अपने चैनल पर, सारे क्वेश्चन उसी में से हैं। तो आप लोग जो आपका नेक्स्ट पेपर है उसके भी जो क्वेश्चंस हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, उनके वीडियोस हमारे चैनल पर पड़े हैं, उनकी प्लेलिस्ट भी है, तो आप लोग वहां से जाकर उन्हें देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है अठारह नंबर कि मेड़ पंक्ति अंतरासस्यन अंतरसस्यन को कहते हैं। मेड़ पंक्ति अंतरा अंतरसस्यन को कहते हैं, तो इसे कहा जाता है एले क्रॉपिंग। ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। इसे वीथिका सस्यन या फिर एले क्रॉपिंग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कारक जल समेट प्रबंधन को प्रभावित करता है? तो इसमें से भूमि उपयोग पद्धति, जल समेट की विशेषताएं और क्लाइमेट कैरेक्टरिस्टिक्स सभी हो जाएगा। ऑप्शन डी इसमें भी करेक्ट होगा। अगला है, जल एवं मृदा प्रबंधन संस्थान स्थित है, यानी कि शॉर्ट में से वाल्मी कहा जाता है, water and land management institute. तो ये स्थित है आपका महाराष्ट्र में। ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जल प्रबंधन कहा जाता है, यानी जो watershed है इसे और क्या कहा जाता है? तो इसे कैचमेंट कहा जाता है, कैचमेंट एरिया। अगला क्वेश्चन है, बंजर भूमि प्रबंधन एवं भूमि सुधार का उद्देश्य क्या है? तो बंजर भूमि प्रबंधन एवं भूमि सुधार का जो उद्देश्य है वो है बंजर भूमि को उत्पादक उपयोग के लिए बहाल करना, यानी कि restore degraded land to productive use, यानी उसको उपयोग के लिए अच्छा बनाना। अगला है, बंजर भूमि प्रबंधन में कृषि वानिकी का निम्नलिखित में से कौन सा लाभ है? तो बंजर भूमि प्रबंधन के में जो कृषि वानिकी है वो इसकी उर्वरता में कमी तो करेगी नहीं और अपरदन में वृद्धि भी नहीं करेगी, डिजर्टिफिकेशन तो ये हो ही नहीं सकता। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा। सी ऑप्शन जो है जैव विविधता में सुधार होगा। अगला क्वेश्चन है, बंजर भूमि प्रबंधन में भूमि उपयोग योजना का उद्देश्य क्या है? तो बंजर भूमि प्रबंधन में भूमि उपयोग योजना का जो उद्देश्य है वो है टिकाऊ भूमि प्रबंधन सुनिश्चित करना, इंश्योर सस्टेनेबल लैंड मैनेजमेंट। अगला है, निम्न में से सूखा प्रभावित क्षेत्र में किस फसल की खेती नहीं की जा सकती है? तो गन्ना की खेती जो है सूखा क्षेत्र में नहीं की जाती है। फिर है कार्बनिक पदार्थ में कार्बन की मात्रा, तो कार्बनिक पदार्थ में कार्बनिक कार्बन की मात्रा अट्ठावन परसेंट के आसपास होती है। फिर है चिपको आंदोलन, तो ये पेड़ बचाने से संबंधित था। फिर है पीएच आठ दशमलव पाँच वाली मृदा को क्या कहा जाएगा? तो इसे क्षारीय मृदा कहा जाएगा, एल्कलाइन सॉइल कहा जाएगा। फिर है पीएच चार वाली मृदा को क्या कहा जाएगा? तो इसे अम्लीय मृदा कहा जाएगा। फिर है निम्नलिखित में से कौन सी बंजर भूमि सुधार की एक विधि है? तो पुनः पुनः वनरोपण, वनीकरण, पलवार, ये सभी हो जाएगा। तो इसमें भी ऑप्शन डी करेक्ट होगा। ये सभी जो है बंजर भूमि सुधार यानी कि wasteland management के सुधार की विधि हैं। फिर है कौन सी कृषि अयोग्य बेकार भूमि है? तो कृषि अयोग्य जो बेकार भूमि है वो हो जाएगा इसमें बंजर चट्टानी भूमि, बैरन रॉकी लैंड। तो इसमें जो है खेती करना बहुत मुश्किल होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें जो है हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है। इसमें जो है गली में भी जो अवनालिका भूमि होती है इसमें भी खेती करना असंभव ही होता है और चट्टानी भूमियों में भी असंभव होता है। तो इसमें जो है एकदम एक्यूरेट आंसर सिलेक्ट करना है, तो जहाँ तक हो सकता है ऑप्शन ए करेक्ट हो। इसके बाद है जल भराव वाली भूमि के पुनर्वास के लिए उपचारात्मक उपाय हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा बत्तीस नंबर क्वेश्चन का वो हो जाएगा अतिरिक्त पानी निकालना और सतही एवं उपसतही जल निकास और रिसाव को रोकने के लिए नहर का स्तर, तो ये सभी हो जाएगा। ऑप्शन डी इसमें भी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है पीएच की खोज किसने की? तो पीएच की खोज जो है सोरेनसन ने की थी। फिर है पीएच पैमाने में पीएच की सीमा होती है, तो ये होती है जीरो से चौदह। फिर है अम्लीय मृदा बनाने के उत्तरदायी कारक हैं, तो अधिक वर्षा के कारण जो है अम्लीय मृदा का निर्माण होता है। फिर है रेत के टीले बनते हैं, तो ये तो बलुई मृदा में बनते हैं। और अगला है केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान स्थित है, central soil salinity research institute स्थित है, तो ये स्थित है central soil salinity research institute Karnal में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है अड़तीस नंबर क्वेश्चन की भारत में कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र यानी एग्रो इकोलॉजिकल क्षेत्र कितने हैं? तो ये हो जाएगा ट्वेंटी यानी कि बीस हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अपरदन को बढ़ावा देने वाली फसल है, तो अपरदन को बढ़ावा देने वाली फसल जो है वो हो जाएगा मक्का। ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। तो वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा हो, हेल्पफुल लग रहा हो, तो आप लोग इसे लाइक ज़रूर करिएगा, जिससे हमें भी थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिले। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है मृदा अपरदन के लिए उत्तरदायी कारक हैं, तो मृदा अपरदन के लिए उत्तरदायी कारक स्थानांतरित खेती, अधिक चराई, वनों की कटाई सभी हो जाएगा। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। फिर है कजरी यानी कि central arid zone research institute, ये कहाँ? तो ये जोधपुर राजस्थान में है। फिर है विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है, तो दो फरवरी को मनाया जाता है वर्ल्ड वेटलैंड डे। फिर है सूखे का प्राकृतिक कारण क्या है? तो वर्षा की विफलता हो जाएगा इसमें, क्योंकि ये सभी तो आदमी के द्वारा किया जाता है। वर्षा की विफलता जो है ये हो जाएगा सूखे का प्राकृतिक कारण। फिर है कृषि उद्यान की चारागाह प्रणाली का संबंध है, यानी इसमें कह रहा है कि एग्री, हॉर्टी और पाश्चर। एग्री मतलब होता है क्रॉप, हॉर्टी मतलब होता है फ्रूट और पाश्चर मतलब होता है पाश्चर। तो ये ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है भूमि क्षरण को रोका जाता है, तो भूमि क्षरण को रोका जाता है अधिक चराई द्वारा तो नहीं रोका जा सकता, वनोन्मूलन द्वारा यानी डिफॉरेस्टेशन, वन को काट कर ये भी नहीं, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी वनीकरण यानी एफॉरेस्टेशन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है जिप्सम का प्रयोग सुधार में किया जाता है, यानी किसके सुधार में किया जाता है? तो जिप्सम का प्रयोग जो है वो एल्कलाइन सॉइल यानी कि क्षारीय मृदा के सुधार में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है लवणीय मृदा को किसके उपयोग के द्वारा सुधारा जा सकता है? तो लवणीय मृदा को जो है, जो सैलाइन सॉइल होती है, इसका सुधारने के लिए गोबर के खाद की प्रयोग की जाती है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा, एफ I am का प्रयोग किया जाता है। अगला है जलमग्न, जलमग्न वाली मृदा में उच्च सांद्रता होती है, तो इसमें जो है मीथेन की उच्च सांद्रता होती है। अगला है मृदा क्षरण की चौथी अवस्था है, तो जो आपका गली इरोजन होता है ये चौथी अवस्था होती है, fourth stage of soil erosion होती है, तो इसका जो है ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है भारत के किस राज्य में सबसे अधिक मृदा निम्नीकरण है? तो जो सबसे ज़्यादा डिग्रेडेड लैंड है वो है राजस्थान में।
अगला क्वेश्चन है, भारत में मृदा निम्नीकरण क्षेत्र कितना है? तो भारत में मृदा निम्नीकरण क्षेत्र जो है वो वर्तमान में है सत्तानवे दशमलव आठ पाँच मिलियन हेक्टेयर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है, बंजर भूमि विकास हेतु कौन सी तकनीक है? तो बंजर भूमि विकास हेतु बीहड़ भूमि का प्रबंध और मृदा अपरदन का नियंत्रण और निम्नीकृत मृदाओं का प्रबंधन, ये सभी हो जाएगा। तो ऑप्शन डी इसमें भी करेक्ट होगा। और इसके बाद है N B S S and L U P, national bureau of soil soil survey and land use planning, ये कहाँ स्थित है? तो ये जो है नागपुर में स्थित है। ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला है, भारत में लवण प्रभावित मृदा का क्षेत्रफल कितना है? तो आठ मिलियन हेक्टेयर है। ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। अगला है, जल वाटर हार्वेस्टिंग शब्द सबसे पहले किसने प्रयोग किया था? तो सबसे पहले जो वाटर हार्वेस्टिंग शब्द है ये प्रयोग किया था मायर्स ने। ऑप्शन इसका वी करेक्ट है। फिर है, इसमें जो है थोड़ा डाउट भी है मुझे, लेकिन जहाँ तक मैंने इसे देखा तो मायर्स ये मिला है मुझे। इसके बाद है, मरुस्थलीय मिट्टियाँ पाई जाती हैं। तो मरुस्थलीय मिट्टियाँ जो हैं वो पाई जाती हैं एरिड एंड ह्यूमिड रीजन में। इसका जो है ऑप्शन सी करेक्ट होगा, arid and semi arid region. ना ना ना, ये जो मरुस्थलीय मिट्टी है ये शुष्क एवं अर्ध शुष्क क्षेत्र में पाई जाती है, क्योंकि डिजर्ट जो है वो सूखे क्षेत्रों में पाया जाता है, आर्द्र में नहीं पाया जाता है। तो ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा। फिर है, वनों की कटाई का सबसे खतरनाक प्रभाव पड़ता है। तो सबसे खतरनाक प्रभाव जो है मृदा अपरदन पर पड़ता है। फिर है, डीनाइट्रिफिकेशन अधिक होता है। तो डीनाइट्रिफिकेशन जो है वो वाटर लॉक्ड सॉइल में सबसे ज़्यादा होता है, जलमग्न भूमि में सबसे ज़्यादा होता है। अगला है, चूना युक्त मृदा का निर्माण होता है। तो चूना युक्त मृदा का निर्माण जो है वो जो कैलकेरियस सॉइल होती है इसका निर्माण होता है arid arid and humid area में, यानी कि जो शुष्क एवं नम क्षेत्र है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, साठ नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी अयोग्य बंजर भूमि है? तो बर्फ से ढके क्षेत्र पूछ रहा है कि नहीं है, तो बर्फ से ढके क्षेत्र ये भी अयोग्य बंजर भूमि है, खड्ड भूमि ये भी है, पत्थर नग्न पथरीली क्षेत्र ये भी है, और ढाल क्षेत्र खड़े ढाल ये भी है। इसमें किसी में भी जो है बहुत मुश्किल है खेती करना। तो इसका जो है करेक्ट आंसर तो नहीं है, लेकिन जो मोस्ट अप्रोप्रिएट है ये ऑप्शन सी हो सकता है। अगला है, भारत में कुल वन क्षेत्र आच्छादित हैं। तो भारत में जो है कुल वन जो है ये बाईस दशमलव यानी इक्कीस दशमलव कुछ परसेंट है, लेकिन इसमें ऑप्शन में इक्कीस नहीं है, तो बाईस जो है वो अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा।
अगला है झूम खेती प्रचलित है। तो झूम खेती जो है वैसे तो मध्य प्रदेश में भी की जाती है, लेकिन जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा नागालैंड में, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है जल समेट प्रबंधन का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? तो जो प्राइमरी गोल है watershed मैनेजमेंट का वो हो जाएगा बाढ़ बढ़ाना, ऑप्शन ए है बाढ़ बढ़ाना, ऑप्शन बी है पानी की गुणवत्ता कम करना, ये भी नहीं होगा। प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण एवं संवर्धन, ये करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी इसका सही होगा। अगला है निम्न निम्न में से कौन सा जल समेट प्रबंधन का लाभ नहीं है? तो लाभ नहीं है इसमें बढ़ा हुआ क्षरण, क्योंकि जब क्षरण बढ़ जाएगा तो इसका फ़ायदा ही क्या होगा, तो ऑप्शन इसका बी सही होगा इसमें। फिर है watershed क्या है? तो watershed जो है एक भूमि का एक क्षेत्र है जो एक सामान्य जल निकास द्वारा जल निकाय में निकास करता है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। फिर है निम्नलिखित में से कौन सा कारक जल समेट स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाला नहीं है? तो इसमें जो वायु की गुणवत्ता है इसका जल समेट से कोई मतलब नहीं है, ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा। फिर है निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषण जल प्रदूषण का एक गैर बिंदु स्रोत है? तो इसमें से कौन सा जल प्रदूषण का एक गैर बिंदु स्रोत है? तो सड़सठ नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो हो जाएगा एक रिश्ता हुआ भूमिगत टैंक, ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला है watershed में सर्वोत्तम प्रबंधन अभ्यास अभ्यास क्या है, यानी what is the best management practices in watershed management. तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा प्रदूषण को कम करने और जल संसाधनों की सुरक्षा के लिए एक रणनीति बनाना, ये सबसे बेस्ट होगा, बेस्ट पूछ रहा है, सबसे अच्छा अभ्यास, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। फिर है निम्न में से कौन सा जल समेट में कटाव को कम करने का एक तरीका है? तो इसमें से कटाव को कम करने का एक सबसे अच्छा तरीका जो है वो है कवर फसलें लगाना, planting cover crops, option B A इसका करेक्ट होगा। फिर है निम्न में से कौन सा जल समेट प्रबंधन योजना विकसित करने का एक कदम नहीं है? तो इसमें से जल समेट प्रबंधन को विकसित करने का एक कदम जो है वो अस्थायी ज्ञान की अनदेखी करना, ये नहीं होगा, ऑप्शन इसका सी होगा। इसके बाद है भूमि उपयोग किसी जल समेट में पानी की गुणवत्ता को कैसे प्रभावित करता है? तो ये जो है इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता, प्रदूषण बढ़ता है, क्षरण को कम कर सकता है और अवसादन को कम कर सकता है। तो ये जो है क्षरण को कम कर सकता है क्योंकि जो watershed है वो उसके द्वारा क्षरण जो है कम होता है। इसके बाद है जल समेट में जल प्रदूषण का सबसे आम कारण क्या है? तो कृषि अपवाह जो है, जो Agriculture रन ऑफ होता है, ये सबसे आम कारण है, ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा। फिर है तूफानी जल प्रबंधन योजना का उद्देश्य क्या नहीं है? तो तूफानी जल प्रबंधन योजना का जो उद्देश्य है वो नहीं है बाढ़ बढ़ाने के लिए, क्योंकि बाढ़ बढ़ाएंगे तो ये तो बेकार ही हो जाएगा। कटाव को रोकना अच्छी बात है, कम करना, और पानी की गुणवत्ता में सुधार करना ये भी अच्छी बात है। तो इसका जो है ऑप्शन ए जो है ये करेक्ट हो जाएगा तिहत्तर नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जल समेट प्रबंधन योजना, जल समेट प्रबंधन योजना विकसित करने में पहला कदम क्या है? तो जो watershed का मूल्यांकन और संचालन करना है, ये हो जाएगा ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा। और लास्ट क्वेश्चन है, बंजर भूमि क्या है? तो बंजर भूमि जो है ये एक प्रकार की कृषि कृषि के लिए उपयोग की जाने वाली जो अनुपयुक्त भूमि होती है, यानी भूमि इसमें खेती नहीं की जा सकती है, भूमि खेती के लिए अनुपयुक्त, ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिएगा। बाकी Teligram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको सब कुछ हेल्प मिलती रहेगी। और आप Comment में बता सकते हैं कि आपको किस टॉपिक पर कैसा वीडियो चाहिए।